अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और हाशमी डॉट कॉम चैनल को सब्सक्राइब करें। चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए ज़रूरी है आंखों का आकर्षक दिखना और आंखों को आकर्षित बनाने का काम करता है काजल। काजल से आपकी आंखें ही सुंदर तो दिखाई देती है, लेकिन इसके फैलने के बाद आपका लुक भी खराब हो जाता है। इससे बचने के लिए आज हम आपको कुछ टिप्स बताने जा रहे हैं किस तरह अपने लुक को बेहतर बना सकते हैं। इसकी मदद से काजल को फैलने से रोका जा सकता है। काजल जब बुरी तरह से फैल जाता है तो वह डार्क सर्कल की तरह से लगने लगता है, तो ऐसे में आप आईलाइनर का प्रयोग कर सकती हैं। आंखों के नीचे वाली त्वचा पर आप आईलाइनर लगा सकती हैं। ध्यान रहे कि आईलाइनर आंखों के अंदर तक ना लगा हो। ऐसे लगाएं जैसे लगे कि आपने काजल लगा रखा हो। आप काजल और आईलाइन दोनों ही लगा सकती हैं जिससे कि यह फैले नहीं। पहले काजल लगाइए और फिर उसके नीचे से आईलाइनर लगा लीजिए। मोटा काजल देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और इससे आंखों की सुंदरता भी बढ़ जाती है। इसके बाद पाउडर लगाना ना भूलें। काजल लगाने से पहले अपने चेहरे को टोनर से साफ कर लें और आंखों के नीचे भी इसे लगाएं। इससे त्वचा साफ और सूखी रहेगी। आंखों पर काजल लगाने से पहले आंखों के नीचे थोड़ा सा पाउडर लगाएं। ऐसा काजल चुने जो कि फैलने वाला ना हो। वाटरप्रूफ काजल बिल्कुल भी फैलता नहीं है और लंबे समय के लिए टिका रहता है। काजल को लगाते वक्त उसे आंखों के किनारे तक ना लगाएं, इससे काजल के फैलने का डर रहता है। काजल को फैलने से बचाने के लिए आंखों के किनारे की ओर उसकी बहुत ही पतली परत लगाएं और बीच में मोटी परत। रात को सोने से पहले गाढ़ा काजल लगा लें। फिर सुबह जब काजल फैल चुका हो तब आप उसको साफ कर लें, इससे वह लगा भी रहेगा और दोबारा फैलेगा भी नहीं।